नमस्कार आदाव सस्रेकाल जय जनेंदर स्वागत है आप सभी का इबाव फिर से नियू इंडिया के मोस्ट डिवांडिंडिंग एंड मोस्ट डिजार्बर एलोकेशन प्रेटफर्म ग्रेट अपर आज कमार टॉपिक रहे का आर्मेरियन जिनोसाइड याने के आर्मेरियन न मानता देती है मैं मुहमद जवादार सभी का इबाव फिर से स्वागत करता है चलिए इसे डिटेर में डिसकस करते हैं सबसे बहरा बात करता है जीनोसाइड आखिर क्या होता है तो आपका 1948 के अंदर दिसंबर 1948 के अंदर एक कन्वेंशन होता है एक बैठब होती है जो की है नर्साहर कहलाता है जीनोसाइड कहलाता है और यह जो टर्म है जीनोसाइड आपको 1943 के अंदर पॉलिस एक लॉयर हुआ करते थे राफन लैमकिन नाम के राफन लैमकिन जो है यह परसन हुआ करते थे और इन्हों ने जो है टर्म का प्रयोग सबसे पहली बार किया था तो य पहला नर्शाकार के रूप में जाना जाता है और ये जो है वर्स 1915 से लेकर 1917 के बीच के अंदर आपका तुर्क सामराज्य के लिए जो है जो अर्मेनियाई लोगों के जो वाट था वो जिस तरह से उनको खतम करना जाते थे उससे रेलेटर पार्ट था क्योंकि नॉम्बर 1914 क सुरुआत हो चुकी थी और ओटोमान जो सामराज्य था तुर्क थे वो जर्मनी और ऑस्ट्रो हंगरी सामराज्य था उसके साथ मिलकर युद के अंदर भाग ले रहे थे और तुर्कमान लोगों को ये लगता था कि अर्मेनियाई लोग युद में रूस का साथ देंगे औ अपने तरफ से काकेस का परवत है वहां पर आपको क्या किया था एक संगठन बनाया था जिसकी वज़े से वह बिल्कुल तुर्किस्तान में रहकर याले कि उस समय का ओटोमान सामराज्य में रहकर वो क्या करते थे उसके खिलाब कर रहे थे तो इसी को दबाने के लिए क्य किया गया 24 अप्रेल 1915 को विटिस्स जो हमारे ओटोमान तुर्क थे हमारे ओटोमान तुर्क ने बेसिक लिए कर दिया था कि एक सारा की सारा अर्मेनिया जो आधिकारी थे जो वुद्दी जी लोग थे उनको ग्रिफतार करने का और उनके मारने का हुकम दे दिया था और य यानि कि Armenian Genocide Remembrance Day के form में बनाते हैं और इस order के बाद में जो है अर्मेनिया जो परिवार के बच्छे यानि की चोटे बच्चे थे महिलाए थी वो सब को जो है अर्मेनिया के पार्ट है यहां जहां रहते थे वो छोड़ के जाना पड़ा और सीरिया अरब का जो रगिस्तान है इसको पार करते हुए बिना बोजन पानी और रहने के वो कई दिरों तक चलने को मजबूर होगा और इसी दोरान जो है अराउंड 1.5 मिलियन यानि कि लगबत 15 लाख लोगों की जो है अर्मेनिया लोगों की मर्तियों जाते है और इसी को हम कहते है अर्मेनिया नर्सहार यह पर बहाओ उसके ओपर कुछ न कोश पढ़ेगा और साहती साहत जो अन्या देश है वो भी अमेरिका जैसी सुपर पावर की तरह से मानिता मिलने पर वो भी जो है तुर्की के सामने इस तरह की प्राडलम को जो है सोगळने के लिए वो उनके उपर इस तरह को मानिता दे सकत यहां अर्बनिया लोगों के साथ अत्याचार किये गए थे लेकिन उसने यह भी मना किया है कि यह जो है नर्सहार नहीं था और यह जो आकड़ा हम बताते हैं 1.5 यह बिल्कुल गलत है यह इस तरह के कभी कोछी लोगों की डैथ जोई वह हुई नहीं थी तो यहां पर आपको यह चीज जानने की बहुत ज्यादा जूरूत है और अगर हम परभाव की बात करें अगर हम परभाव की बात करें तो यूएस और तुर्की का जो रिलेशन है वह और भी ज्यदा जो है प्रॉल्म ही क्रेट करेगा क्योंकि आपको पता है कि अल्रेड़ी यूएस तुर्की के बीच में प्रॉल्म चल रही है जाहे वह ऐस 400 का रक्सा परनाली खरीद की बात हो तुर्की की विदेश निति है उन सब को लेकर अभी अल्रेड़ी यूएस और तुर्की के बीच में किसी बीच का विवाद चल रहा है यह इस विवाद को और बढ़ाने वाला ही है अब बात करें भारत के उपर रुक की कि बारत का क्या रुक है तो बारत ने जो है आपचा बारत की तो सु crown नहीं है के बारत क्या रहा है विऑ इससे संसे भूछ विवाद पार्ट तो इसको आपका is एकी कार्ण कर सकते हैं, यह मैंड माप से हो जितना कुछ हमने पढ़ा है हर एक पॉइंट को हम अच्छे से देख सकते हैं मिनिंग ऑफ जिनुसाइड क्या है अरमेन जिनुसाइड क्या होता है इसका महतु क्या था तुर्की का response और effect क्या आएगा और साथ इसाथ भारत का क्या stance रहा भारत का क्या रुख रहा यह हम इसके अंदर देख सकते हैं वाल देख फोर अग्यामेसन बने रही है ग्रेड़क के साथ क्या की साइपर आपातु लाइव सेट है इस्टे हूम, इस्टे सेफ, इस्टे स्ट्रॉंग. Thank you very much. Have a nice day.